गुड मॉर्निंग दोस्तों, सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे शिक्षा और प्रेस का विकास। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत शिक्षा और प्रेस का विकास के बारे में पढ़ेंगे, यानी तथा उससे संबंधित अन्य विषयों की शिक्षा देना।
सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में।
में वारेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता में जो मदरसा की स्थापना की, उसमें किस चीज़ का पढ़ाई होता था? मुस्लिम कानूनों का पढ़ाई होता था। और सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की। इसका उद्देश्य था कि हिंदू विधि एवं दर्शन का अध्ययन कराना था। 1800 ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने कंपनी के अधिकारियों की शिक्षा के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की। 1800 ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने कंपनी के अधिकारियों की शिक्षा के लिए यानी ट्रेनिंग के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की, लेकिन 1802 ईस्वी में इसे बंद कर दिया गया। क्यों, आगे बताएंगे। राजा राम मोहन राय के प्रयास से अब 1817 ईस्वी में कलकत्ता हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। कलकत्ता, आगरा और बनारस में भी संस्कृत कॉलेज खोले गए। जस्टिस रानाडे ने डक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की। डक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? जस्टिन रानाडे ने की थी। 1813 ईस्वी में चार्टर एक्ट के 1813 चार्टर एक्ट में भारत में शिक्षा के विकास के लिए कंपनी द्वारा प्रति वर्ष एक लाख रुपए खर्च करने की राशि दी गई थी, किंतु यह राशि 1823 ईस्वी तक नहीं दी गई। 1813 के चार्टर एक्ट में यह बात कही गई कि भारतीयों में शिक्षा के लिए यानी भारत की शिक्षा के लिए विकास के लिए कंपनी जो है प्रति वर्ष एक लाख रुपए की राशि देगी, किंतु यह राशि जो है 1823 तक नहीं दी गई। कुल चार्टर एक्ट अधिनियम लाए गए। अठारह सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट अधिनियम, दो सत्रह सौ अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट जिसमें एक लाख रुपए की बात की गई, और 1833 चार्टर एक्ट और अठारह सौ तिरपन चार्टर एक्ट। तो लॉर्ड मैकाले के स्मरण पत्र पर यानी लॉर्ड मैकाले के पत्र द्वारा 1835 ईस्वी के गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद का सदस्य लॉर्ड मैकाले अंग्रेजी शिक्षा का समर्थक था। इसके बाद सरकार ने स्कूलों एवं कॉलेजों में शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी बना दिया।
शिक्षा का माध्यम जो है अंग्रेजों में अंग्रेजी बना दिया गया स्कूलों में। अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा देने वाले स्कूल एवं कॉलेजों की स्थापना की गई। मैकाले के इस सिद्धांत को अधोगामी विप्रवेशन सिद्धांत कहा गया है। अधोगामी विप्रवेशन सिद्धांत कहा गया है। थॉमस की योजना, थॉमस की योजना यानी उत्तर पश्चिमी प्रांत में लेफ्टिनेंट गवर्नर जे जे थॉमसन 1843 से अठारह सौ तिरपन ईस्वी ने देसी भाषाओं द्वारा ग्राम शिक्षा की एक विस्तृत योजना बनाई। ग्राम शिक्षा की विस्तृत योजना जो है जे जे थॉमसन ने अठारह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तिरपन ईस्वी में बनाई थी। चार्ल्स वुड का डिस्पैच, चार्ल्स वुड का डिस्पैच अठारह सौ चौवन ईस्वी में चार्ल्स वुड डिस्पैच आया था। सर चार्ल्स वुड ने अठारह सौ चौवन में भारत की भावी शिक्षा के लिए एक विस्तृत योजना बनाई। इस योजना का उद्देश्य जो था, इस योजना का जो उद्देश्य था कि भारतीयों का मैग्ना कार्टा कहा गया, भारतीयों का मैग्ना कार्टा गया कहा गया। Lord Bush, Lord Wood dispatch योजना जो है शिक्षा के क्षेत्र में आई थी, वो भारतीय मैग्ना कार्टा कहा गया। उन्होंने कहा कि गांवों में देसी भाषाई प्राथमिक पाठशालाएं स्थापित की जाए। चार्ल्स वुड डिस्पैच ने ऊपर जिला स्तर पर अलग देसी भाषाई हाई स्कूल तथा लंदन विश्वविद्यालय के तर्ज पर तीनों प्रेसिडेंसी शहरों यानी बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में विश्वविद्यालय खोले गए। चार्ल्स वुड डिस्पैच की मैग्ना कार्टा के द्वारा यही बात कही गई थी कि भाषाई आधार पर यानी लोकल लैंग्वेज में भी पढ़ाई की जाएगी तथा व्यावसायिक शिक्षा को प्रोत्साहन दिया गया। स्त्री तथा व्यावसायिक शिक्षा को प्रोत्साहन दिया जाए। उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी होगा तथा स्कूल स्तर की शिक्षा का माध्यम देसी भाषाओं को बनाया जाएगा। लेकिन शिक्षा विभाग की स्थापना की गई, लोक शिक्षा विभाग की स्थापना की गई। लॉर्ड बुस्टैच, लॉर्ड वुड डिस्पैच द्वारा लोक शिक्षा विभाग की स्थापना की गई। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के कलकत्ता, बम्बई, मद्रास में विश्वविद्यालय खोले गए अठारह सौ सत्तावन में तथा बाद में सभी प्रांतों में शिक्षा विभाग का गठन कर दिया गया। जे ई डी बेथून ने अठारह सौ उनचास ईस्वी में कलकत्ता में स्त्री शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए बेथून स्कूल की स्थापना की। कलकत्ता में स्त्री शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए बेथून स्कूल की स्थापना की गई। जे ई डी बेथून अठारह सौ उनचास ईस्वी में स्त्री की शिक्षा के लिए। इसी समय बिहार के पूसा में कृषि संस्थान तथा रुड़की में अभियांत्रिक संस्थान की स्थापना की गई।
यानी अठारह सौ उनचासी ईस्वी में बिहार के पूसा में कृषि संस्थान और रुड़की में अभिनियंत्रण संस्थान यानी आईआईटी की स्थापना की गई। हंटर शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी से अठारह सौ तिरासी। अठारह सौ बयासी में सरकार ने डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया, जिसमें शिक्षा की दिशा में किए गए प्रयासों एवं उनकी प्रगति की समीक्षा करता था। हंटर आयोग की समीक्षा का कार्य प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा तक ही सीमित था तथा विश्वविद्यालयों से इसका कोई संबंध नहीं था। पंजाब विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ बयासी ईस्वी एवं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सतासी में की गई थी। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ चार ईस्वी सन उन्नीस सौ दो ईस्वी में भारतीय विश्वविद्यालयों की स्थिति को जांचने के लिए थॉमस रैले की अध्यक्षता में एक आयोग बनाया गया। इसकी सिफारिश के आधार पर उन्नीस सौ चार में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ चार में पारित हुआ, लेकिन कमेटी बन के तैयार हो गया था उन्नीस सौ दो ईस्वी में। सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग उन्नीस सौ सत्रह से उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी तक। सरकार ने लीडर्स विश्वविद्यालय के उपकुलपति एम ई सैंडलर की अध्यक्षता में उन्नीस सौ सत्रह में एक आयोग गठित किया गया, जिसका कार्य कलकत्ता जिसका कार्य कलकत्ता कलकत्ता विश्वविद्यालय की समीक्षा का अध्ययन कर उसकी रिपोर्ट सरकार को देना था। हंटोर्ग समिति उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में इस समिति ने कहा कि विश्वविद्यालय में प्रवेशी संबंधी नियम अत्यंत कड़े होने चाहिए। वर्धा शिक्षा योजना उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस ने शिक्षा पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन वर्धा आयोजित किया। यहाँ जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में एक समिति की गठन की गई। इस समिति के गठन का मूल उद्देश्य था गतिविधियों के माध्यम से शिक्षा प्राप्त करना। यह सिद्धांत गांधी जी की योजना से प्रभावित थी। यह सिद्धांत जो थी गतिविधियों के विधियों के माध्यम से शिक्षा प्रदान करना, यह योजना जो थी गांधी जी की योजना से प्रभावित थी। सार्जेंट योजना उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में सरजंट भारत सरकार के शिक्षा सलाहकार ने शिक्षा की एक राष्ट्रीय योजना तैयार की, जिसे सरजेंट योजना के नाम से जाना जाता है। इस योजना के अनुसार तकनीकी, वाणिज्य और कला विषय की शिक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए तथा शिक्षकों के प्रशिक्षण, शारीरिक शिक्षा और विकलांगों की शिक्षा दिए जाने पर जोर दिया जाए। उसके बाद आता है राधा कृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ उनचास ईस्वी। इस आयोग ने कहा कि उच्च शिक्षा के के मुख्य तीन उद्देश्य होना चाहिए, सामान्य शिक्षा, सरकारी शिक्षा और व्यावसायिक शिक्षा। शांति निकेतन एवं जामिया मिलिया की तरह ग्रामीण विद्यालयों की स्थापना की जानी चाहिए तथा विश्वविद्यालय आयोग, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का गठन किया जाए। इस समिति की सिफारिश के आधार पर ही उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का गठन किया गया।
और उन्नीस सौ छप्पन में संसद द्वारा कानून बनाकर इसे स्वतः शासी निकाय बना दिया गया। मुदालियर आयोग उन्नीस सौ बावन से तिरपन तक, इस आयोग को माध्यमिक शिक्षा आयोग भी कहा जाता है। मुदालियर आयोग को माध्यमिक शिक्षा आयोग भी कहा जाता है। उसके बाद कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ ईस्वी में कोठारी आयोग गया था। जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ में डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय आयोग का गठन किया गया। इसका कार्य शिक्षा के सभी क्षेत्रों में समीक्षा करना था। आयोग की सिफारिश के आधार पर उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इस नीति में कहा गया कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय आय का छः प्रतिशत शिक्षा पर खर्च करना चाहिए तथा चौदह वर्ष की आयु तक निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा देनी चाहिए। उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में शिक्षा का समवर्ती सूची में सम्मिलित कर लिया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में शिक्षा को समवर्ती सूची में सम्मिलित कर लिया गया और उन्नीस सौ छियासी में नवीन शिक्षा नीति की घोषणा की गई। उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में रुड़की में इंजीनियरिंग महाविद्यालय और उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ सतासी कह रहे हैं, अठारह सौ सतासी में रुड़की में इंजीनियरिंग महाविद्यालय और अठारह सौ छप्पन में कलकत्ता में इंजीनियरिंग महाविद्यालय तथा 1835 में कलकत्ता में चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना की गई। एर्नाकुलम प्रेस एक्ट, इस एक्ट में देसी भाषाई समाचार पत्र अधिनियम भी कहते हैं। एर्नाकुलम प्रेस एक्ट को क्या कहते हैं? देसी भाषाई समाचार अधिनियम, समाचार पत्र अधिनियम कहते हैं। इसे 1878 में लॉर्ड लिटन के समय बनाया गया था। वर्नाकुलम प्रेस एक्ट 1878 में लॉर्ड लिटन के समय में बनाया गया था। इस अधिनियम द्वारा सरकार ने देसी भाषाओं के विभिन्न समाचार पत्रों पर रोक लगा दिया, रोक लगाने का प्रयास किया। इस अधिनियम को मुंह बंद करने वाले अधिनियम की संज्ञा दी गई। लॉर्ड लिटन ने इसे समाप्त कर दिया। एर्नाकुलम प्रेस एक्ट को किसने समाप्त किया? तो लॉर्ड लिटन ने समाप्त किया। इल्बर्ट बिल, अब अठारह सौ चौरासी में तत्कालीन वायसराय लॉर्ड रिपन ने इस बिल के द्वारा भारतीय न्यायाधीशों को अंग्रेजी न्यायाधीशों के बराबर अधिकार देने का प्रयास किया, लेकिन इस बिल का भी अंग्रेजों ने इतना तीव्र विरोध किया, यह पारित नहीं हो सका। आगे की जो टॉपिक है अंग्रेजों के प्रशासनिक एवं न्यायिक सुधार, तो हम लोगों ने ऐतिहासिक सुधार देख लिए, आर्थिक सुधार देख चुके हैं, अब प्रशासनिक और न्यायिक सुधार देखना है अगला वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।